संसर सत्र के दोरान बीजेपी के लोकसबा सांसा निशका अंदूबे ने विपक्ष पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि बंगाल और देश के कई भागों में अवैद घुसपैथी आ रहे हैं और विपक्ष का कहना है कि कहीं से कोई घुसपैथ नहीं हो रही है उन्होंने धर्म के साथ समविधान के बारे में भी बात की और कहा कि पंडित जवाहलाल नहरू ने रातो रात इस देश को एक धर्म नरपेक्ष रास्ट घोशित कर दिया निशकान्दूबे ने आपातकाल के समय को याद करते हुए मुलायम सिन्यादों का भी एक किस्सा सुनाया देखिए सदन में निशकान्दूबे का ये बयान है कि पूरे देश को ये मैसेज दे दिया ये देस हिंदू है हिंदू रास्थ है और मुसल्मान के नाम पर कोई राजनीति नहीं हो उल सकती है फैजाबाद का नाम अपोजिशन के किसी आदमी ने लिया है पूरा विपक्ष जो मुस्लिम की राजनीती करता रहा आज हिंदू हिंदू चैला रहा है जिस लोग सभा से अपने सपासी MP है उसका नाम फैजाबाद है किसी ने फैजाबाद नहीं का सब नहीं है और यही भारत पूरे बंगलादेश वहां से आके बंगलादेशी घुस्पेटिये जो अपने आपको पसिम मंगाल का नागरिक करते हैं उन्होंने हमारी पहु बेटी का इचक लुटा उनके घर को चलाया उनके घर को भगाया आप कह रहे हो कि वो बंगलादेशी घुस्पेटिये नहीं ह मैं एक ऐसा सक्स हूँ, अखलेजी सुनी हाराम थी, मेरे उपर कॉंग्रेस और जीमेम ने 44 केस कि, मेरे 80, मेरे 80, 85 साल के मा पिता जी को पर केस वे, गैलरी में मेरी द्वाइप एटी वी है, मेरे बच्चे बैटे वे हैं, उनके उपर केस हुआ, कि मैं मोदी का सिपाही हूँ मैं भारती जनता पार्टी का सिपाही हूँ, और मैंने बचन लिया, प्रन लिया, कि मैं जनता के पास वोट भांगने नहीं जाऊंगा, दो मार्च को पार्टी ने मेरा टीकट रेनाउंस किया, दो मार्च को मेरा चुनाओ एक जुन को हुआ, 90 दिन के पूरे केमपेन में मै मैंने जनता से वोट नहीं मांगा और मैं यहाँ पार्लियमेंट में जीत कराया आपको हरा कराया हूँ थातान वही इंद्रागांदी जो कह सही संभिधान वही है अरे संभिधान मचाने वाले यदि मोदी दें मोदी दें संभिधान बदला मैंने कल से लेके आज तक सभापती मोदीया सारे विपक्च के भासन को सुना सारे विपक्च के भासन में असत गुम्रा करने वाले तत निरासाबादी डर और डर की जो पराकास्था हो सकती है कि डर के आगे कुछ नहीं है हम कभी जीत नहीं सकते उस तरह के भासन को देखाए यहां विपक्च के नेता ने भासन दिया सभापती मोदिया मैं वो नहीं हूँ जो हूँ जो मैं दिखता हूँ वो मैं नहीं हूँ पिछले बार मैंने कहा था कि यहां प्रेत आकर भासन देखे चला गया इस बार जो मुझे लगा उनके भासन से के एक फिल्म हमने देखी थी Mr. India अनिल कपूर जो है किसी को दिखते नहीं है फिर दिख जाते हैं यदि लाल जो है कहीं दिखाई देगा तो वो Mr. India के अनिल कपूर है जो दिखते हैं वो नहीं दिखते हैं जो दिखते हैं वो नहीं दिखते हैं कि विपक्ष का क्या डरह सवापती महदिया यह आप समझिए गौस्पेल टूथ के आधार पर असत्य को सत्य बनाने की कोशिस कर रहे हैं पूरा विपक्ष जो मुस्लिम की राज़नीती करता रहा आज हिंदू हिंदू चैला रहा है जिस लोक सभा से अपदेश पासी MP है उसका नाम फैजाबाद है किसी ने फैजाबाद नहीं का सब नहीं है उग्या का यही भारती जंता पार्टी की जीत है यही मोधी की जीत है और मैं प्रधार मंत्री जी को बढ़ाई देना चाहता हूं धन्यबाद देना चाहता हूँ रमायन के शपाई है कि राम रमापति लगा मिताई संदेवू उन्होंने पूरे देश को ये मैसेज दे दिया कि ये देस हिंदू है हिंदू रास्त है और मुसलमान के नाम पर कोई प्र्राज निए नहीं कि फिजैश का नाम अपोसिट्रिशन की कि आदमी ने लिया कि असक्ति कि इंहों ने कहा हमारे ओपर इडि आ गई हमारे ओपर सिवी आई आ गई हम किसी से नहीं डरते आप वहाँ चले गए बासबाड़ा चले गए आपने क्या भासन दे दिया क्या जीत गए मैं एक ऐसा सक्स हूँ अखलेजी सुनिया आराम से मेरे उपर कॉंग्रेस और जेमेम ने 44 केस किये मेरे 80 साल 85 साल के मापिता जी के उपर केस वे गैलरी में मेरी बाई बैटी हुए हैं मेरे बच्चे बैटे हुए हैं उनके उपर केस हुआ भाई के उपर केस हुआ और सरकार ने आर्टियाई मैंने मंगाया है 10 करोड रुपईया हाई कोट और सुप्रिम कोट में मेरे से केस लड़ने के लिए किया मैं जब चुनाव लड़ने के लिए गया राहुल गांधी जी की यात्रा हुई मलिकार जुन खरगे का दो कारिक्रम हुआ प्रियंका गांधी जी गई उन्होंने कहा कि मैं चेंबर में वोट मांगने नहीं जाऊंगा दो मार्च को पार्टी ने मेरा टीकट रिनाउंस किया दो मार्च को मेरा चुनाव एक जून को हुआ 90 दिन के पूरे केमपेन में मैंने जन्ता से वोट नहीं मागा और मैं यहाँ पारलियमेंट में जीत कराया आपको हरा कराया हूँ जिस छेतर से हमद स्वरेन विधायक हैं उस जिले का मैं सांसद हूँ और आदिवासी बाहुली इलाके से मैं 10,000 वोट से जीत कराया मेरा समय है आप सुनिये ही मेरा समय है पांच मिनट में ख़तम नहीं होगा यह बाते किस तरह का सत्त और सत्त की बात कर रहे हो आप आप कर रहे हो मुसलिम की बात कर रहे हो मंदल सुत्र की बात कर रहे हो कि प्रधान मंत्री जी ने गुस्पैठिया कह दिया हाँ प्रधान मंत्री जी ने गुस्पैठिया कह दिया 2009 में सभापती मौधिया आप मंत्री थी 2009 से इस संसद में इस सदन में मैं 200 बार बोल चुका हूं कि मैं जिस इलाके से आता हूं बंगल बंगलादेसी घुसपेठिया बढ़ा हुआ है संथाल प्रणामे चाहे वो जामताड़ा हो पाकुड हो साहब गंज हो उर्सिदाबाद हो माजदा हो किसन गंज हो अररया हो और हालत यह है हमारी इस्थिती यह है कि यहां विजय हासदा बैठे वे मैं उनसे पूछ रहा था ग भारी बहु बथी का हिचत लुका उनके घर को चलाया उनके घर को भगाया आप कह रहे हो कि वो बंगलादेसी घुसपेठिय नहीं नहीं उनकी जंशग्या नहीं है पूरे देश वर में मैं गोपी चक्की बात कर रहा हूं सवापती महदिया सवापती महदिया सवापती महदिया पूरे देश में परिस्थीवन हो गया पूरे देश में परिस्थीवन हो गया आप आदिवासी की बात करते हो आप पिछड़े की बात लगता है एक लोग सवा का सीट आदिवासी का और तीन विधान सवा का सीट घट रहा है परिस्टीमन नहीं हो गया घुस्पेटिये बढ़ रहे हैं आदिवासी लड़कियों के साथ साधी हो रही है धर्मांतरन हो रहा है इसके बाद भी आपको लगता है कि प्रधानमंतरी घ सिब की बात होती है हम उस विचारधारा के लोग हैं अधजल गर्गरी छलकत जाए जिसको कोछ समझ में नहीं आती यदि आपको सिब का ही दिखाना था गुरु नानक का दिखाना था तो मंदिर चले जाते यार गुर्द्वारा चले जाते इस पार्लेमेंट में फोटो क्य को चार हाथ है चार हाथ है एक हाथ में होता है और हस्त मुद्रा में ऐसे भी हाथ है ऐसे भी हाथ है ऐसे भी हाथ है ऐसे भी हाथ है 28 मुद्राएं है और 28 मुद्रा क्या है जो माननी मोधी जी कर रहे हैं यह सब को जानने क्या आवशक्ता है एक मुद्रा वो है जिसके हाथ में जिसके हात में डमरू बजावाएं डमरू मतलब स्टार्ट करेए प्रकृति को स्टार्ट करेए जीवन को स्टार्ट कर Nie गरीब हों के लिए काम करना स्टार्ट कीजिएं दूसरे हाथ में क्या है представля करना अगनी है भगवान सिर्फ के हात में वो यह सब्सक्राइत है कि चाहे केज्री वालो जो भरस्ताचारी है जिसने छंता का पैसा लुटा है उसको जैल भेजिए है ठीसरा हाथ है जो यह काता है कि जंता को खाना कि लाइये और चाहता हाथ है चोथा हाथ है कि कभी भी विक्सित भारत के लिए भविश के लिए इन्सॉलबेशन के लिए ये भगवान सीव है आपको यदि धर्म नहीं पता है यार कहां से धर्म के बारे में पता करोगे त्रिसूल जो है भूत भविश और बरतमान की बियाख्या करता है इसलिए वो त्रिसूल है और हमारे प्रधान मंत्री भूत भविस और बर्तमान को देखकर विक्सित भारत के संकल के साथ आगे बढ़ रहे हैं इसलिए ये बात आपको समझ में नहीं आईगी ये सवापतिम हो दिया सवापतिम हो दिया ये संविधान की बात करती है अभी मैंने कहा मिसा जी मैं आपके वारे में बोलाओ नहीं कहा कि मैं बोलूँगू मिसा भारती जब पैदा हुई तो जेल में थे मेरे गिरू गोविंदाचारिया उस वक्त वो भी जेल में थे राम बहादुर राय भी जेल में थे और लालू जी को राम बहादुर राय ने सजेस्ट किया कि अपनी बेटी का नाम मिसा रखते इसलिए उनका नाम मिसाभार की जिस किताब का विमोचन राहूल गांधी ने किया M.K. स्टालीन की आत्म कथागा उसमें सबसे बढ़िया टॉपिक क्या है सभापती मोधिया पता है कि इमर्जंसी में जो है मेरे पिता जी ने पुलिस को हेंडोवर कर दिया और यहां बैटे वे हैं अखलेस यादव जी इनके पिता जी के साथ मुझे कांप गरने का मौका बिलार बड़े आदमी थे इतने बड़े आदमी थे कि वो हमेशा कहते थे कि मैं तुम्हारा भासन सुनता हूँ उन्होंने मुझे इमर्जंसी की कहानी सुनाई कि जिस दीन इमर्जंसी गए तो उनकी वाइट के पास जो है खाना खिलाने के लिए अपने परिवार के पास ली था आप सम्विधान की बात करते हो आपने का राज ये डिवीजन कर लिया आपको पता है कि क्या हुआ सात्मा संसोधन उन्हें सचपपन में जब नहरू ने किया तो उन्होंने कहा संविधान की आत्मा आपने भी नरेंद्रमोदी कहा इसलिए मैं नहरू कर रहा हूँ सवापति मौदिया सात्मा संसोधन ये किया कि राज जी को कोई अधिकार नहीं होगा अपना बॉन्डरी चुनने का और यही अकारण है कि सात्मे संसोधन के बाद 14 राज और 6 यूनियन टेरिटरी बन आप संविधान की बात करते हो आप करते हो संविधान बचाने की बात क की प्रस्तावना स्वर्ण सिंग कमीटी के बाद जब इमर्जंसी में सारे बढ़े ने था चाहे वो लालु प्रसाद जी हो गुलाहिम सी यादा वो करूना जी जी हो अड़वानी जी हो अटल जी हो हमबती नंदर भगुना हो कॉंग्रेस के जंद सेकर जी हो बाबु जब जैप्रगास ने रायन ने मैं MP की बात कर रहा हूं यह सारे लोग जब जेल में बंदे तो स्वर्ण सिंग कमीटी बनाई उन्हें सचीप्तर में 42 में संसोधन हुआ उस 42 में संसोधन ने हमारे धर्म पराएं अंदेश को हम धार्मिक हैं हम हिंदू हैं बिट्टु यहां बै भी कर दिया रात रात बेदल दिया है आद उस्हाण benefits जोड़ दिया पूरा देश जो है इमांदार है इसी कारण इमांदारी से चलता है आपने इमांदार जोड़ दिया और आपने उस मेश्राइडि पात करते हो उन्होंने कहा कि जो हम कानून मनाईंगे जो fundamental right हुए थे जो हमने फंडा हमारे four fathers ने जो fundamental right दिये थे उसके साथ आपने fundamental duties एक अलग सब जोड़ दिया आप सम्मिधान मनाने की बात करते हो पूरा का पूरा 42 बासंचोदन उन्होंने कहा कि जो सम्मिधान कानून बनाएगा क्योंकि इंद्रा गांधी की सतस्कता खतम हो उन्होंने कह चैसा लोगा का तस अभी इंद्रागांधी जो कई सई शंविधान वही है झाल झाल